अज़के इस कारिक्रम में प्रदेश भर से जुड़ेवे सभी हमारे मन्य सांसत मन्य विधायगण योग मंगल दल से जुड़ेवे और महला मंगल दल से जुड़ेवे सभी ओपस्तित प्रदेश भर की भायों बेहनों आज योग कल्याण विभाग के दोरा ये प्रोथसाहन सामगरी का बितन हो रहा है मैं योग कल्याण विभाग को पिछले तीन वर्स के दोरान जिस तेजी के साथ उन्होंने इस विभाग को योगों के साथ और महला दलों के साथ जुड़ा है वह है एक सरहनी प्रियास है मैं इसके लिए बिभाग के मंत्री बिभाग के अपरमुखे सचिव और सभी अधिकारियों को हिर्दे से धन्यबाद देता हूँ आप सभी को जिने प्रोथसान सामागरी मिल लएए उन्हें हिर्दे से बधाई भी देता हूँ वास्तों में हमारा देश दुनिया का सबसे युवा देश है और देश में हमारा उत्तर प्रदेश सबसे युवा राज्य है सरवाधिक युवा उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं उस युवा की ओरजा और उसकी प्रतिवा सदे जब भी उसे उचे तौसर मिला है उसने दुनिया के सामने अपने एक नई पैचान बनाई है और भारत के इस युवा की ओरजा को पहली बार अगर किसी ने पैचाने इस देश के इसवस्री प्रधान मंत्री से नरेंदर मोदी जी ने पहचाना जिन्हों ने युवाओं के लिए ने एक कारिकरम प्रारंब किये खासतोर पर खेलो इंडिया खेलो के मात्यम से हरे गाओं अस्तर तक खेल की प्रति योगताएं आगे आयुजित करवाना उन्हें पढ़ने के लिए एक मंच देना प्रधान मंत्री स्टार्ट अप की योजना हो प्रधान मंत्री स्टैंड अप की योजना हो प्रधान मंत्री रोजगार सिर्जन की योजना हो डिश्टल इंडिया की योजना हो ये सभी युवाओं को प्रोचसाहित करने का एक अभ्यान है मैं भी देख रहा था, योग मंगल दल से जड़ी हुई एक बाली का वो स्यम पी- टेक कर रही है और योग मंगल दल से जड़ करके, पुरे काऊं को इसके साथ जोड रही है और ऐसे अनीक योग मंगल दल, जानि मुझे बताते हुए परसंता है, मैं देख रहा था यानि पांच साल पहले जिस विभाग को कोई पूस्ता नहीं था उस विभाग में आज 77,000 से अधिक योग मंगल दल और महला मंगल दल हैं और इसमें भी क्यों हैं ही नहीं बिभाग की अपर मुख्य सची ने 65,000 से अधिक योग मंगल दल और महला मंगल दलों को प्रोथसान सामगरी अब तक वित्रण करने की कारवाई संपन भी कर दिये आप अन्वान कर सकते हैं मुझे लगता है कि पता ने और रिटार हो गई है या रिटार्मेंट होने वाली होंगी लेकिन मुझे लगता है कि योगों को कैसे एक रसनात्मक दिसा दी जानी है ये उसका एक उधारन है 65,000 अगर एक योग मंगल दल में 20 भी बच्चे होंगे 20 भी युवा या योतियां होंगी अन्वान कर सकते हैं कितना ज्यादा लोगों को इसके साथ जोड़ने का कारे हुआ है एक बहुत अच्छा कारे है रसनात्मक कारे है और आज ये जो प्रोचसान सामकरी मिल ली है कितना अच्छा मिला है फुटबॉल भी है, बॉली बॉल भी है केरम का बोड भी है और भी अच्छा और एक नहीं चार-चारो एक साथ दी जा रही है यानि आप चाहेंगे तो पुरे गाओं को जो प्रणान मंत्री जेने खेलो इंडिया खेलो के माद्यम से हरे एक भारतिये को किसी एक खेल के परति जागरू करने के लिए कहा और अभी सानसत खेल परतिस्परदा भी हुई थी गाओं गाओं में एक-एक संस्दे छितर में आड़ से दस हजार युवा खेलाड़ी पैदा हुई है और उसका पेरणाम भी देखने को मिला उलम्पिक में भारत की सबसे बड़ी टीम गई और उलम्पिक के इत्यास में भारत ने सरवादिक मेडल भी भारत ने चीते हैं जिस रश्चनात्मक तरीक से इसकारिकरम को आगे वढ़ाया है वाविनंदनी है, सरानी अभी है गाउं गाउं में खेल का मैदान हो ओपन जिम का निर्माण हो गामिंड स्टेडियम का निर्माण हो आज एकारियुद दस्तर पर चला है और बहुत सारे गाउं में तो हम लोगों ने बेसिक सिक्सा परिशत के स्कूलों के कैमपस में ही उसके परिश्टर के पास से ही खेल का मैदान बनाया है बच्चे भी खेलते हैं और गाउं के लोगों को भी खेल का मैदान मिल जाता है कितना अच्छा कारिकरम वा है यानि कन्वर्जन्स के माद्यम से विविन विवाग लीट कर रहा है युवा कल्लेण विवाग लेकिन उसमें ग्राम विकास पंचैती राज विवाग या नगर विकास विवाग के सभी लोग मिलकर के उस कारिकरिकरम के साथ जुड़ जाते हैं राज़श विवाग अच्छा कर काम करने लगते हैं तो बच्चों के लिए एक मैदान मिलता है एक खेल का मैदान मिलता है हमारी आं कहा भी गया है कि सरीर माद्यम खलुधर्म सादिनम यानि हमारी भारती मनिसा ने सदेव इस बारे में माना है कि अगर आप सारविक रूप से स्वस्त हैं तो मानसिक रूप से भी आप स्वस्त होंगे इसकी में कोई संदे होना ही नहीं चाहिए और जो ज़्यादा खेलती कुटते हैं जो बच्चे अच्छे खेल परतिस्वर्दा में भाग लेते हैं आपने देखा होगा करोना काल खंड में उनका कुछ नहीं हुआ जो घर में बैट करके कारेलियों में बैट करके किवल खाली दिमाग सैतान का घर वाला कारे करते हैं करोना उनको ज़्यादा प्रभावित कर ला था और वहाँ एक इस्तिति आप सब के लिए कि अच्छी दिसामे एक रसनात्मक सोच को आगे बढ़ाना और यह कारेक्रम यहाँ पर किया दूसरा इस विवाग ने कारे और किया देखे एक प्यारडी जवान सदेव उपेक्सित रहते थे उनको प्रदेश सरकार के दोरा कितना पैसा मिलता था साल में 23 करोड और डिमपल बर्माजी ने इस रासी को कितना बढ़ा दिया ने भी इस बार किया कर दिया किया ही लिए तो यह एक उत्सा वरदन होता है कैसे हर एक दिसा में कारे क्या जा सकता है कैसे उनका रसनात्मा को प्योग क्या जा सकता है कैसे हम लोग जीवन के प्रते एक छेतर में कारे करना चाहेंगे मैं आप सभी युवाओं से कहना चाहूंगा एकेल प्रोथसान की जो सामक्री आपको प्लब्द कराई गई है आज तो युवा कल्यान विभाक ने कारिक्रम आयुजित कर रहा है स्वामी बिवेका नंद जी की जेनती होगी 12 जनबरी को 12 जनबरी से लेकि 23 दिसंबर तक लगभग 23-27 कारिक्रम होते हैं जिन कारिक्रमों के साथ जुड़ने का आऊसर हमारे युवाओं को प्राप्त होता है और उन कारिक्रमों के मात्यम से गाओं में समाजिक सोहार्द के स्तापना करना गाओं के युवा मिलकर के एक रसनात्मक दिसा की और अपने गाओं को लेग जा सके स्वच्छ भारत मिशन के लक्सियों को प्राप्त करके पुरे गाओं में स्वच्छता के लक्सियों को प्राप्त किया जा सके और गाओं में एक बहत्रीन माहूल बनाकर कि अपने गाओं को भी हमें एक स्मार्ट विलेज की रुप में विक्सित कर सकें यह हमारी युवाओं का दाहित तो होना चाहिए युवा कल्यान में भाग के जुड़े भी हमारी युवाओं का दाहित तो होना चाहिए स्वस्त खेल प्रतिस्परदा को आगे वढ़ाना बॉली बॉल है फुटबॉल है कबड़ी है या फिर अन्यवे खेल खोको है इस सभी खेल जो गाउं में एक आनंद का माहुल पैदा करें गाउं में रामिल्ला का आयुजन हो गाउं में भजन कीरतन के आयुजन हो गाउं में कुछ अच्छे रसनात्मक कारिकरम के साथ गाउं जुड़ सके है आज उस दिसा में बढ़ने की आउ सकता है याद रखना गाउं भारत के एकात्मता का अधार है हमारे गाउं सुन्दर होंगे स्वस्त होंगे संब्रिद होंगे तो ये स्वस्त, संदर और संब्रिद का लाब हमारी देश को भी मिलेगा देश की आये पर इसका सर पड़ेगा गाउं में हर एक दिसा में एक रसनात्मक कारिकरम के साथ जुड़ना और यूक मंगल दल और महला मंगल दल भी इसी उद्देसे से गठित किया गया यूक मंगल दल 1956 से चले आ रहे हैं महला मंगल दल 1982 में गठित हुए थे और तब से लगातार अपेकसित ध्यान नहीं दिया बीच के कालखंड में पेकसित हो गयते हैं खेल सामागरी नहीं मिलती थी उनके साथ कोई संबाद नहीं होता था पता नहीं कहां से डिंपल बर्माजे ने ढूंड ढूंड करके परदेस के अंदर 77,000 से दिक यूक मंगल दल और महला मंगल दल बना दिये बहुत बड़ी संख्या में बना दिया बहुत बड़ी संख्या में और मुझे लगता है कि ये बड़ी संख्या अच्छा है हर गराम पंचैत में हमारा मनना हर गराजस्व गाओं में एक यूक मंगल दल या महला मंगल दल होना ही चाहिए जिससे वे वहाँ पर रसनात्मक गदविधियों को आगे बढ़ा सकें परव और तेवारों में सांती और सोहर्द बनाई रखना गाउं में कोई भी सरजनिक कारिक्रम हो उसमें सामदाइकता का असर दिखाई दे सोहर्द दिखाई दे आपस में भाई चारा दिखाई दे खेल कोट की स्वस्त प्रतिस्परदा को आगे बढ़ा कर कि अपने युवाओं को आगे बढ़ने के लिए तैयार कर सकें और इनी सब बातों को ध्यान में रख करके जब विभाग इस चीज़ को तैय कर रहा था लेकिन पिसले कारिकरम बड़े-बड़े हुए हैं बड़े-बड़े आयुजन हुए हैं अन्ने जन पतों मझे जाने का उस्सर प्रत हुआ और मैं देखता था कितना उत्साह है योकों में और उसी को ध्यान में रख के हमारी सरकार ने तैय किया दो प्रकार की उसना ही हमने तैय की थी की है एक इसना तक और प्रासना तक हर एक युवा को हम टैबलेट अथवाई स्मार्टफोन बितरन का कारिकरम औरत्मान में कर रहा है जो यह बच्ची यहां पर अभी थी बीटे कर रही है उन लोगों को हम टैबलेट देने जा रहे है क्या तो मिल गया होगा नहीं तो मिल जाएगा मिल गया जगो उसको मिल गया खड़े हो जा थोड़ा तो है देख तो लेंग लोग सभी तो जगो उसको टैबलेट भी मिल गया है ऐसे सभी को हम देने जा रहे हैं पूरे प्रदेश भर में लगवग एक करोड युवाओं को टैबलेट और स्मार्ट फोन उन्हें डिश्टली स्मार्ट बनाएगा प्रदेश विकास के एक नए पायदान पर आगे बढ़ करके प्रदेश में नंबर एक का प्रदेश बनेगा इस दिसा में हम लोग प्रदेश के अंदर इस कारवाई को आगे बढ़ा रहे हैं तोस्या मैंने करोना काल खंड के दोरान देखा था एक समस्या जब लॉक डाउन लगा हमारे पंद्रह हजार बच्चे कोटा में फंस गए थे वो कोचिंग कर रहे थे और कोचिंग के दोरान मैंने देखा कि राजस्तान की सरकार ने सयोग करने से इंकार कर दिया था मैंने यहाँ पे अपने दिकारियों से बाच्चित किया कैसे होगा क्योंकि सभी परिवार के अईभावक परिसान थे हर एक माबाप परिसान हो गए उनके बच्चे बाहार है करोना आगिया लॉक डाउन है आवागमन के सादन बंद है कुछ भी नहीं मारकेट बंद है सब कुछ बंद है कैसे होगा तो उस समय मैंने यहां से जब राजस्तान सरकार ने सहयोग करने से इंकार कर दिया तो फिर मैंने 500 बसे जहां से भेजी और उन सभी बच्चों को सुरकसित वापस उनके घरों तक पहुचाने के लिए हम लोगों ने यहां से फोर्स भी भेजी बसेस भी भेजी उन बच्चों को वापस लाए उनको उनके घर तक महुचाए और तब मैंने कहा था कि इन बच्चों को आने वाले समय में उत्तर प्रदेश न छोड़ना पड़े इसके लिए हम लोग प्रतियों की परिक्साओं की तियारी करने के लिए अभ्यूदय कोचिंग की एक बिवस्ता परारम करेंगे और आज प्रदेश के अंदर हर एक जनपर में अभ्यूदय कोचिंग परारम हो गई है या हो रही है इससे जुड़ने वाले बच्चों को आफ लाइन या ऑनलाइन एक्जामिनेशन की तियारी या अपना प्रिप्रेशन के लिए हमने टैबलेट देना परारम क्या दस हजार ऐसे बच्चों को अब तक हम टैबलेट को प्लब्द करवा चुके हैं जो अभ्यूदय कोचिंग के साथ नीट की तियारी जेई की तियारी कर रहे हैं या फिर आपके जो है फुद्सा और उमंग के साथ में है उसको एक रस्नात्मक दिसा देने का कारे योग मंगल दल और महला मंगल दल को करना चाहिए ये दोनों इसके साथ चुड़ करके कारे कर रहे हैं आज के सौसर पर प्रोथसान सामगरी जो यहां पर वित्रित की गई है ये परोथसान सामगरी परदेश के अंदर लगभग पचीस हजार महला मंगल दल और योग मंगल दल को पलब्द आज कराई जा रही है मैं इसके लिए योग कल्युआ कल्यान विफाग को हिर्दे से बढ़ाई देता हूँ अपनी सुपकामना ही देता हूँ और विश्वास बेक्त करता हूँ कि वे सभी इस अभ्यान के साथ जुड़ करके पूरी प्रदेश के हरे एक गाउं में न केवल खेल कूद के कारिकरम बलकि गाउं को रसनात्मक दिसामें आगे बढ़ाना गाउं की विकास की प्रियुस्नाओं को समय बढ़ा बढ़ाने के लिए एक उचित माहोल बनाना और गाउं में एक सकारत्मक उर्जा का संचार करने में अपना योगदान देंगे आज के अस्वासर पर मैं विभाग को धन्यबाद देते हुए आप सभी को प्रदेश भरके सभी मंगल योग मंगल दल और महला मंगल दल को हिर्दै से अपनी बढ़ाई और सुप्कामनाई देता हूँ धन्यबाद जैहिन